कुलिए कि कि वेलकम स्टूडेंट्स हमने बॉनटोनिक प्रिक्शन सिस्टम देघे थे इस अब tampon olsun इसलिंग। पढ़ाने से पहले में आपको इसके बारे में कुछ बताना चाहूंगा और इसके बारे में जो सिंपल सी कहानी है वो यह जिसको आपको याद रखनी है पेपर के टाइम पे वह यह के अब मान लीजिए कभी ऐसा होता है कि कोई नया रूल आता है कोई नया रूल आता है जो की उसी टाइप का है तो इस टाइप में होगा क्या कि आप उस रूल को उसमें एड कर सकते हैं मतलब यहां पे consistent रूल जो है वो आपस में जो साथ में जो चार पाच रूल रखे हुए है वो सारे consistent है अगला नया कोई रूल आता है कोई नया effect आता है अगर वो मान लीजिए वो भी consistent है और उसी ज पहले भी समझाया मोनर को मतलब होता है वन एक जैसा अगर मान लीजिए मैंने यहां पे पाच रूल बनाये थे पहले जो कि आज से पास साल पहले अपलाय हो रहे थे और अभी भी अपलाय हो रहा है मैंने कोई आज की रेट में 2023 में एक छटा कोई नियम मनाया जो कि उसी के को कहता है उस तरह के रहे उन को से कर सकते हैं और अगर राप रिध्रांट की बात तो आती नहीं kabזה कोई वह नाया यह नए रूल सिर्फ क्या करता है पुराने रूल के साथ जा के दोस्ती और जुड़ जाता है इस ट्राइब के अगर आप स्ट्राइब का यह पो यह काम है जो रीजनिंग जिसके अंदर एक रूल यह के सीड़े सीद्वा फिट हो जाता है पांच को छे कर देता है और किसी र बोड़ा सा में और आगे elaborate करता हूं यह monotonic होता कैसे है क्या है कि जितनी भी information होती है जो consistent होती है यह complete होती है वह सारे की सारे aspect में complete होती है अब अगर दूसरे शब्दों में इसको देखा जाए तो कोई fact है जो कि necessary किसी problem को solve करने के लिए वह already system में present है या फिर आपने उसको derive कर लिया उस fact को जो derive करोगे कोई conventional first-order predicate logic लगाके या first-order logic लगाके आपने उसको derive कर लिया कोई दिक्कत नहीं है उसमें उसमें कोई भी परशानी नहीं है अब आपने जो derive कर रहा जो नया rule उसको भी आप जोड़ लीजिए क्योंकि वह monotonic होगा और यहां पर sufficient amount जो होता है reliable amount of knowledge जो होता है उसके पास already होता है जिससे वह deduction करते हैं conclusion तक पहुंच जाते हैं हमने कई सारे numericals देखे कई सारे numericals के अंदर हमने यह भी देखा कि हम कैसे rules को लगाते जा रहे थे और आगे बढ़ते जा रहे थे और वह same type की rules थे जो की implement होके कि परिशानी यह है कि classical problems के लिए तो ठीक है monotonic अच्छा है लेकिन real life में monotonic का साथ हम काम नहीं कर सकते हैं वह इसलिए नहीं कर सकते हैं क्योंकि efficient नहीं efficient इसलिए नहीं है क्योंकि information जो भी आपकी monotonic reasoning के अंदर होगी वह हमेशा complete नहीं होती कई बार information जब दिससे हम हैं अ अब आपका brain जो होता है वो तो क्या करता है process कर लेता है लेकिन हम क्या चाहते हैं कि हम ऐसे system को तयार करने खड़ा हुए हैं यहां पे कि ऐसा intelligent system जो की आधी अधूरी knowledge को भी पूरा grab कर ले और solution तक चला जाए कई बार आपने लेखा होगा कि कवी समय लेन या किसी भी जगा पे वो लोग एक stanza बोलते हैं और stanza बोलने के बार चुप हो जाते हैं पब्लिक जो होती है जो audience होती है target audience वो इसको complete करती है अगर वो कोई ऐसा famous शायर है जिसका वह stanza बहुत ज्यादा famous होगा तो वह सिर्फ आएगा और खड़ा हो जाएगा और सिर्फ एक बड़ बोलेगा और public जो होती है वो इवन बहुत सारी songs में भी ऐसे होता है कि लोग को को सॉंग चलता है और वो गलती से पॉस हो जाता है तो लोग उसके पीछे से गुर्वनाने चलू कर देते हैं विच मेंस कि उनका दिमा सिस्टम ही नहीं होता है हमारे जो पुरानी चीज़े चल रही थी वह बहुत बड़ी है हम आज भी वही जो हमारे जितने भी नियम है ओम्स का नियम आइंस्टीन का एक्वेशन उसी को फॉलो कर रहे हो तो जिंदे भी चल रही होते लेकिन आजकल ऐसा नहीं है यह जिसको आप दिमाग दोगे और थोड़ा दिमाग उसको खुद भी पैदा करना पड़े मतलब थोड़ी रिज्डिंग उसको खुद भी करना पड़े बिल्कुल सुपर्वाइस ट्रेश नहीं करना हमें कुछ अंसूपर्वाइस भी हो मतलब कुछ चीज़े वह इंवार्मेंट को छीके सिस्टम आपने मेने शुरुवांत में जो बता यह था आपको बताया था कि अगर कोई चलना सीख रहा है बल्कुल को चलना सीख रहा है तो दोड़ना स्को खुद सीखना पड़ता है वह आप करता है तो हमें लार्मेंट्म जिद्दी भी यूज हो रही है वो सारी की सारी ऐसी चाहिए जो कि सिस्टम को सेल अप्टेंग बनाए ना कि इस एक चुरूमज का यह कोई फर्मुले का लाचार मोताज बनाए ऐसे एसे इस सिस्टम को मिंट्लिएंट नहीं कई घाएंगे इसको अधिन कर दे रही हो और वह करने से आपका को तो मतलब नहीं निकला एक्चल में कोई भी प्रपोजिशन को आप लेते हो उसको ट्रू कराते हो फॉल्स कराते हो अब वह अगर ट्रू कराई तो जाहिसी बात है जो मॉनुटर्णिक रीजनिंग बोलती है वह बालम क्या बोलती है कि भाईया अगर कोई चीज़ 0 हो गई तो जीरो वन हो गई तो फर और इस टाइक की सिट्वेशन को आप रियल लाइफ में इंप्लिमेंट नहीं कर सकते हैं मतलब अगर आपने कोई स्टेट्मेंट बोल दिया कोई प्रपोजिशन बोल दिया वह प्रपोजिशन एक बार प्रूव हो गया तो डैट विल बी प्रूव सवरू है और यहां पर हर सरकुम्स्टैंस के अन्दर क्या होता है हर सरकुम्स्टैंट्स नर क्या होता है ऐक उसकोowana person सबस्क्राइब कर गारड़ कि यह सकता है कि सटनल करकर रेकौ foliage मतलब तो यही होता है तो एसी consistency जो है वो practicality के अंदर possible नहीं है कभी-कभी क्या होता है कि real life examples में real life problems के अंदर यह practicality खतम हो जाती है यह equations जो है वह incomplete हो जाती है तो यह एक monotonic का एक बात थी अब होता क्या है कि यह जब भी monotonic reasoning के में बात करता हूं तो एक simple सी बात है हम कोई statement आगर बनाते हैं तो उसको को भी ad hoc fashion में नहीं बना सकते है monotonic की एक और सब्सक्राइब है monotonic बिलकुल उस बच्चे जैसा है उस टॉपर बच्चे जैसा है जो क्लास में पढ़ता है जो teacher ने पढ़ा है जो किताब ने लिखा जो diagram बना किताब में वहीं भुठाया पेपर बना के आ गया इसने अपने दिमाग का इस्तमाल नहीं कर रहा हां लेकिन जो बिचारे लेट नाइट सड़ी करते हैं आखरी मुमेंट पर पढ़ते हैं उन्हें high level of reasoning के दरूद होती है उनने विचारों ने पढ़ा 20% होता है लेकिन लिखके 60% आणा पढ़ता है जिसमें उनके नंबर 50% 40% आ भी जाते हैं वहीं जो बच्चा 100 नंबर का पढ़ा है तो उसमें मेहनत भी तो उत्ती करी होगी हम अपने system को मैं यह नहीं कह रहा है इस example को देखके आप यहों समझ जाती तो फिर AI की जरूवत ही क्या थी AI की जरूवत ही नहीं थी AI की जरूवत ही जब होती है जब वो system को time के हिसाफ से ले लेकिस करे मैं आत्माटिक वाशिंग मशीन उसमें आप कपला डालोगे क्या गारेंटी आपको कपला कितना मेला होगा मैं देखिए semi-automatic machine क्या कहती तुमने जैसी खटका घुमाया उसका जैसी उसका regulator घुमाया हम तो चलना चालू हो जाएंगे लेकिन फुली आटमाटिक वाशिंग मशीन यह नहीं करती है फुली आटमाटिक वाशिंग मशीन कपड़े को sense करती है और अपने rules को change करती है और change करने के बाद उसकी dependencies को अलग मतलब यहां पे real life problems को हमेशा हमें दिमाग में रखना है जो mental activities रहती है जिनके beliefs को लेके हम काम करते है एक बड़ा अच्छा एक्जामपल देता हूं मैं मैंने किसी को गाड़ी चलाना सिकाई और उसे बोला कि सामने आपके truck जा रहा है तो आपको overtake अगर इसको करना है तो आप साइड देखिए उदर से कोई गाड़ी नहीं आ रही तो अगली दिन वह बचेगा नहीं क्योंकि वह एक्सेडेंट कर देगा लेकिन इस रूल के साथ-साथ मैंने एक बात बोल दी एक वर्ट जोड़ दिया अपने हसाब से फोड़ा देख लेगा अपने हसाब से फोड़ा देख लेना मतलब आपको जब ट्रक आ रहा है उसके हिसाब से मतलब आपकी स्पीट क्या है डिस्टेंस क्या कवर करना है और क्या आप टाइम ली उसको कर पाऊगे क्या करते हैं कि नहीं नहीं आप तो सारे रूल अभी लिखी है इसके बाद को नए रूल आएगा इस जैसे ही तो हम उस पर जोड़ लेंगे ठीक अच्छी बात है लेकिन कोई रियल टाइम में कोई इसकी अप्लिकिशन काम नहीं आए अब मॉनलब्स अब फॉर्मले के अंदर उसके बाद ही इसके बाद आते हैं यसके पिद्राइबेक्स ब्राइण को मतलब आम तोर पर जो आम जंता की प्रॉबलम है इसलिए कम यूज किया जाता है वही जगाओं पर यूज किया जाता है जहां पर रेट्रफिकेशन की धरूबत होती है जहां के सर्फ आप से बोला जाता है इसके बाद इसका एक और चीज है कि अगर मालेजी आपको कोई चीज कोई चीज कोई चीज आ गई या कोई एक अंसर्टन चीज आ गई या कोई ऐसी वैल्यू है जो कि पीच में नहीं है जो होते हैं क्योंकि यह काम करती है हमारी इस तरह के स्टेट्मेंट लिए यह काम नहीं आए इन्फरेंसिंग जो है इसकी काफी इसके बाद एक और जो पॉइंट है उसका यह कि अगर आपको कोई नया नौलेज जो है जो आउट अड़ बॉक्स है वो आप इसके अंदर न आपने करें हैं चीजें उन्हीं डिराइब चीजों को आगे आगे बढ़ाता जाता है और इसके बार में जो बताया वह यही है नौनिटारिक रीजनिंग कि यह एक ही चीज पर स्थिर रेता है वो है कंसिस्टेंसी